कि द relationship between, क्या आता है question? The relationship between lithium, magnesium, beryllium and aluminium is called the relationship. तो आप सभी लोगों को पता है कि ये हमारे पास कौन है, सेकंड पीरियड, और ये हमारे पास कौन है, थर्ड पीरियड। तो कौन कौन है बच्चों को ये बताना है कि ये लिथियम और ये कौन है हमारा बेरिलियम, ये कौन है हमारा बोरोन। देन उसके बाद बेरिलियम के बाद कौन आता है, मैग्नीशियम आता है, बोरोन के बाद कौन आता है, एल्यूमिनियम, और कौन आता है यहाँ पर, सिलिकॉन आता है। तो लिथियम, मैग्नीशियम, बेरिलियम, एल्यूमिनियम और बोरोन, सिलिकॉन, ये दोनों आपस में क्या शो करते हैं, सिमिलर प्रॉपर्टी शो करते हैं। क्यों? क्योंकि इनका चार्ज टू साइज रेशो क्या होता है faculties, charge to size ratio क्या होता है, ऑलमोस्ट सेम होता है। क्या होता है, charge to size ratio almost same होता है, इसलिए क्या शो करते हैं, ये डायगोनल relationship शो करते हैं। क्या शो करते हैं टीचर्स, डायगोनल relationship शो करते हैं। तो इनको क्या बोला जाता है, डायगोनल relationship शो करने वाले एलिमेंट बोला जाता है। तो क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है कि लिथियम मैग्नीशियम के साथ, बेरिलियम एल्यूमिनियम के साथ कौन सा relationship को शो करता है, डायगोनल relationship शो करता है। तो आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो I hope सभी को समझ आ गया होगा। चलिए।